हेलो दोस्तों वेलकम बैक एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मरजान ट्रेवलर की एक और नई वीडियो के साथ होप है आप सब लोग स्थीक ठाक होंगे सब लोग खुश होंगे सब लोग सही सलामत अपने गरों पे होंगे आज की वीडियो बना रहा हू इसको आप आवाइड नहीं करशने किसी भी हालत में चाहिए आप कुतना भी कंजुUSे कर लो आप इन खर्चों को अवाइड नहीं कर दे यह अपके बसी खर्चे नहीं बहुत और सास में आपके बात करेंगे भी जो आपकी average monthly salary होगी उसमें से आप कितना निकाल दोगे मतलब उसमें से कितनी amount आपकी इन खर्चों में चले जाएगी तो आपके पास कितना total बज़ेगा तो आज की वीडियो सारी उस चीज़ों के बारे में है तो प्लीज वीडियो को एं पर आवर वह है 22.65 प्लाट 22.65 आपको पर आवर salary मिले ही मिलेगी चाहे आप कहीं पे भी काम कर लो कोई भी काम कर लो मतलब अगर आप लेगली हो यहां पर काम करने का आपको राइट में रखा है इमिंग्रेशन ने कोई भी आपका किसी भी वीजा पर अगर आपके वास काम करने का राइट है तो आपको इतने 22.65 पैसे मिलेंगे मिलेंगे डॉलर मिलेंगे मिलेंगे सौरी पैसे बोल गया था अब उसमें होता क्या है यह विदाउट टेक्स है क्योंकि और उसके बाद आपके टेक्स कटके जितने भी आवर आप काम करोगे उसका 17.55 परसेंट वो मैंने टेक्स वाली वीडियो में आपको समझा रहा है तो अगर आप वीकली 40 आवर काम करते हो तो और मिनिममम वेज आपका 22.65 है तो एवरेज आपकी एनॉल सेलरी कुछ 50,000 मिनिममम बन अब 40,000 आपके एकांट में आगी तो अभी मैं उसको डिवाइड कर लेता हूं एक एवरेजली मतलब आपके एकांट में एक एवरेज मार्य चल देता है तो एक आपको टोटल सेविंग कितनी हो रही है और आपके खर्चे कहां जा रहे हैं तो एक आईडिया लग जाएगा मैं पहले बैलंस कर सकता हूं तो यहां पर जो सबसे बड़ा खर्च आए अब किसी भी सिटी आ जो सबसे बड़ी वह रेंट यहां पर बहुत महंगे और वह कितने महंगे हैं वह डिपेंड करेगा आपके रूंब की लोकेशन के उपर क्योंकि किए अगर आप किसी भी सिट अगर आप उसमें City Center के आसपास हो गई पर मतलब City of Center के तो मिलने में अगर यही चीज़े आप city के आसपास ले तो में इंदर लेते हो जाए वह थोड़ा सा वेरी कर जाएगा आप किसी से आप अब आप ले रहे हो जावलेंटल में ले रहे हो पर एक एवरेज बताता हूं कि आप city में ले रहे हो में city में तो उसी का रेंट आपको मंतली आसपास 1500 मिनीमम पढ़ जाएगा मिनीमम पंद्रहसों पढ़ जाएगा वन भी एचके का बतारों मंतली 1500 न्यूजिलेंड डॉलर ठीक है पर अगर आप सोड़ा सा city से बाहर चले जाओगे तो वह आपका 1200 के आसपास बढ़ लगे वह विकली करोगे या फिर आपको वीकली करना है तो मैं वीके शाथ यहां से बताता हूं तो वीकली अपका अगर आप city से फोड़ा सा दूर हो तो 300 मिनीमम रेंट आए गए या मिनीमम बता रहो इक और अगर आप city के असपास हो तो 400 500 के असपास आएगा तो यह है न क्वे एतना नहीं इतना ना तो जहां बेगे दिमांड जाना तो उभिसी बात है वह जो आपका उपसे जाना उनको पता यहां पर मांगने बहुत देने वाले काम है तो रेंट बढ़ जाएगा ना अटोमेटिक लिए बेसिक रेंट है दूसरा बड़ा खर्चा है वह आपका ग्रॉसरी का ग्रॉसरी में बेसिक खर्चा में बिल्कुल एक बंदे का बता रहा हूं मैं दो बंदों में जाए इसलिए अगर आप खाना घर पर बना रहे हो अगर आप खाना घर पर बनाते हो क्योंकि अगर आप बाहर खाओगे तो रोज के आपका टारों रोज का एक टाइम का दसवाल रमान के चलो दो टाइम भी खाना हुआ बीस तो वह तीस दिन का आपका 600 हो गया तो वह आपका बढ़ जाएगा वह आप कैसे अपने आपको रेंज करते हो इसलिए मैं एक वीडियो भी प्रपेर की है जल्दी में अप्लोड भी करें टो आपका बब्रेंत हो तो देह ऑद्रांस के सब्सक्राइन का बहतं आप नि वह वागए तो तो नहीं है कार ले लिए तब आपका और लगाते लग जाना है यह यह इसमें टाइम बच जाएगा अगर आपके पास कार भी है तो तो 100 डालर का उसका मंसली वह लगा लो मिनीमम मिनीमम तो आपका कितना हो गया आपका इंटरेट की बात की है इसमें आपकी ऑन जाना है इसमें आपकी बिजली नहीं है लेक्टि सीटी इंटरेट पानी का उसी में हो जाएगा तो सिंपल दो खर्चे लेगे चलते हैं एलेक्ट्रिसिटी और आपका वाइफाइब अगरा का आपका मिनियम भी मंथली आपका 200 डॉलर उसका है ठीक है कि दो सोड डॉलर कितना है आपका 1102 अठरा सो गया इसके लावा आप जादा वो खर्चा नहीं है इस अभी कब आपने सुड़ी शॉपिंग कर ली मन्तली ली जीन्स ले लिए चाहिए आपने कोई कोई जेख ली कभी कभार बाहर सेखा लिए इन सबका मिला कि आप ज़ने चल तोड़ा सा कंट्रोल से चलते हो और सोड़ा सा समझ के चलते हो ना इन चीजों को हाँ इसमें मैं आपको थोड़ा सा इदर उदर का बताता है तो भी कहां पर वेरियेशन आती है जनली स्टूडेंट लोग क्या करते हैं जो अच्छी बात है मैं इस चीज को बहुत सब्सक्राइब करते हैं तो आपको छे सब्सक्राइब तो जहां पर एक बंदा 300 दे रहे था अब एक बंदा 200 देगा आपने 100 डॉलर वहां बचा लिया तो अगर आप मिलके खाना बनाओगे जो मैंने आपका मंतली 300 बताएगा आप 100 डॉलर वहां पर बिचा लोगे अगर आपका सिमिलर लिए अगर आप एक ठे रह रहे हो एलेक्ट्रिसिटी और वाई फाई में क्योंकि प्लैन तो आपका बाता है अगर आप फैमली के साथ रहते हो अगर आप कपल हो तो वह चीज़ें लगा जोते हैं मैं स्टूडेंट लाइफ की बात करता हूं कपल में पर आपकी खर्चेंगे पर उसमें आपके कमाने वाले पी फिर दो लोग हो जाते हैं हमेशाँ लोगों से बात करते हanor जो पराने लोग थे जैसे आप यहां पर आ जाते हो तो आप बात करो जैसी कोई चीज बाई करने जा रहे हो आप दूसे बात करो भी कहां पे मुझे तो अलग अलग है यहां पर कोई fix rate नहीं है किसी भी चीज़ का कुई यहां पर आपको बहुत कम चीज़ होगा जहें पर प्राइस लिखा होगा कहीं पर आप सिर्फ स्कैन करके ही आपको पता चलेगा भी इसका प्राइस क्या है क्योंकि वो चेंज होते रहते हैं किसी का fix price नहीं है तो इसलिए जब भी आप यहां पर आओ अगर आपको कुछ भी लेने का plan कर रहे हो आप तो यहां पर कोई पराना बंदा रह रहा है किसी सभी बात करो उससे प पराने जोगी उनका टेबल है उसको वह बाहर रखते हैं गर के बास अगर किसी को पसंद आ गया वह तो उठाके ले जाता है तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे मिल जाएंगी और बहुत सारी साइट्स हैं जहां पर आपको second end चीज़ें मिल जाती हैं जो नॉर्मल यू सब्सक्राइब करता है क्योंकि वह आपको तभी पता चलेगा अगर आप किसी से बात करोगे मैं अपने एक्स्पिरियंस के साफ से आपको जो बोनस स्येशन देना चाहता हूं वह जैसी आप यहां पर लेंड होते हो आपने अकाउंट कुला लिया आप आई-डी नंबर भी पर जब तक आपको जौब नहीं मिलती तो आप ज्यादा वेट मत करो तो जहां पर भी जौब करोगे आप आप वहां के एक्स्पिडियंस लोगे कि आप एक हफ्ते का दस दिन का नोटीस देकर जॉड़ वी सकति हो और अगर आपको बीच में कोई जॉब मिल भी जाती है तो अब बोल सकते हो भी उप आपसे पूछते हैं आपको जॉइन करें इसका मतलब क्या होता ‫ैब आप जब आते आते हो तो कुण कि दस दिन पंतरा द से क्या होगा ना आपके ऊपर बढ़न ही रहेगा है अब मेंटली सोड़ा सा हो रहा होगे रिलेक्स रहोगे चार पैसे आ रहे हैं मेरा खर से चल रहा है साधी साथ अपना जौब जूटते हो यहां पहुंचने के इबालब का पहला स्टेप यह होना चाहिए काम लेना है सब्सक्राइब करो अपने दोस्तों के साथ हमारी वीडियो को शेर करो भागी खुश रहो प्यार बांट से रहो तब तक के लिए रब राखा